Hello friends, welcome back to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। Daily current affairs में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे 28 जून 2022 से रिलेटेड बहुत ही इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चन। तो आप इस लेक्चर को लास्ट तक जरूर देखिएगा। लास्ट में आपसे कुछ क्वेश्चन पूछ लिए जाएंगे तो उनके आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। ये जो क्वेश्चन होंगे इसी लेक्चर से रिलेटेड होंगे, तो आप उनके जवाब जो है कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। अगर आप इसका पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हैं रिवीजन के लिए तो आप इसका पीडीएफ प्राप्त कर लें Telegram Channel से। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, तो वहां से आप इसका पीडीएफ आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप Studykar को फॉलो कर लें और बेल आइकॉन जरूर दबा लें, जिससे आपको समय पर और सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकेगा। हमारे जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हैं उन पर भी आप हमें फॉलो कर लें, सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। चलिए दोस्तों, आज का पहला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान से सुनिएगा। एशियन ट्रैक साइकिलिंग चैंपियनशिप 2022 में सिल्वर मेडल जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? तो दोस्तों, स्पोर्ट्स से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन हो उन्हें आप ध्यान से सुनते जाइएगा, और जब भी कोई चीज पहली बार होती है तो वो अक्सर एग्जाम में पूछ ली जाती है। तो ये क्वेश्चन जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसे नोट कर लीजिएगा। तो एशियन ट्रैक साइकिलिंग चैंपियनशिप 2022 में सिल्वर मेडल जीता है भारत की तरफ से किसने? रोनाल्डो सिंह ने। तो इसका आंसर क्या होगा? रोनाल्डो सिंह। ठीक है, तो भारतीय साइकिलिस्ट हैं रोनाल्डो सिंह। तो इन्होंने जो नई दिल्ली में आयोजित की गई थी एशियन ट्रैक साइकिलिंग चैंपियनशिप, जो कि इसका इकतालीसवां संस्करण था, तो उन्होंने सीनियर वर्ग स्प्रिंट स्पर्धा में सिल्वर मेडल जीत करके हिस्ट्री को क्रिएट किया है। आप देख सकते हैं ये है रोनाल्डो सिंह। यह एशियाई ट्रैक चैंपियनशिप में किसी भी इंडियन के द्वारा जीता गया पहला सिल्वर मेडल था। दोस्तों, अगर हम मेडल लिस्ट की बात करें तो जो जापान है उसने टॉप किया है, यानी टॉप पर कौन सा देश था? जापान था। ठीक है, और भारत ने 23 कंबाइंड मेडल जीते हैं। ठीक है, तो 23 में, कंबाइंड मेडल के साथ भारत ने इस चैंपियनशिप में समापन किया है। तो आपको ये नाम तो याद रखना ही होगा रोनाल्डो सिंह का। ये साइकिलिस्ट हैं और इन्होंने एशियन ट्रैक साइकिलिंग चैंपियनशिप 2022 में कौन सा मेडल जीता है? सिल्वर मेडल जीता है। यहां पर बात आई है दोस्तों स्पोर्ट्स की, यानी खेलों की। तो खेलों से जुड़े हुए हाल ही में हुए कुछ Current Affairs के क्वेश्चन भी डिस्कस कर लेते हैं, तो वो भी आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, तो ध्यान से सुनिएगा। देखिए दोस्तों, अभी हाल ही में फीफा, जो कि फुटबॉल से रिलेटेड एक संस्था है, तो अपनी रैंकिंग जारी की है। उसमें भारतीय टीम ने कौन सा स्थान हासिल किया है? तो 104वां स्थान किया है। लेकिन याद रखना है ये मेंस टीम ने स्थान हासिल किया है 104वां। और अगर हम वुमेन्स टीम की बात करें तो इसने 56वां स्थान हासिल किया है। ठीक है, और हाल ही में रुमेली धर, क्या नाम है दोस्तों? रुमेली धर। तो जो रुमेली धर थी उन्होंने हाल ही में क्रिकेट से संन्यास ले लिया है। तो ये भारतीय क्रिकेट टीम की कैप्टन भी रह चुकी हैं और उन्होंने अभी हाल ही में क्रिकेट से संन्यास ले लिया है और इनका संबंध वेस्ट बंगाल यानी पश्चिम बंगाल से था। चलिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, ध्यान से सुनिएगा। यूरोपीय संघ ने हाल ही में किन देशों को उम्मीदवार का दर्जा दिया है? यानी उम्मीदवार का दर्जा का मतलब यह है कि ये देश भी यूरोपीय यूनियन में शामिल होने के लिए तैयार हैं। तो दोस्तों तीन देश हैं जिनको हाल ही में यूरोपीय यूनियन के द्वारा उम्मीदवार का दर्जा दिया गया है। वो कौन-कौन से हैं देश? तो पहला है यूक्रेन, दूसरा है मोल्डोवा और तीसरा है जॉर्जिया। तो ये तीनों देश जो हैं वो यूरोपीय यूनियन में जुड़ने के लिए उसके उम्मीदवार बन गए हैं। अब यूरोपीय यूनियन का ये कहना है कि अगर इन तीनों देशों में राजनीतिक और आर्थिक सुधार पूरे हो जाते हैं तो यह यूरोपीय यूनियन में शामिल हो जाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो 23 जून 2022 को यूरोपीय संसद ने यूक्रेन, मोल्डोवा और जॉर्जिया को यूरोपीय संघ के उम्मीदवार का दर्जा दिया है। इसकी घोषणा यूरोपीय परिषद के अध्यक्ष चार्ल्स मिशेल ने की है। किसने की है दोस्तों? चार्ल्स मिशेल ने। यहां पर बात आई है दोस्तों विश्व के एक प्रमुख संगठन यूरोपीय यूनियन की, तो इससे जुड़े हुए कुछ महत्वपूर्ण सवाल हम डिस्कस करते हैं। तो दोस्तों यूरोपीय यूनियन के नाम से ही पता चलता है कि इसका संबंध यूरोप से है। तो यह यूरोप के 27 देशों का एक समूह है जो कि आर्थिक और राजनीतिक दृष्टि से समान है। ठीक है दोस्तों, यानी ये जो देश हैं ये आर्थिक और राजनीतिक दृष्टि से इनमें कुछ ना कुछ समानताएं हैं, इसके कारण ये देश जो हैं वो आपस में एक ग्रुप बनाते हैं। दोस्तों यूरोपीय यूनियन का जो प्रशासनिक केंद्र है, यानी किस देश से इसका प्रशासन चलता है, तो ये चलता है ब्रुसेल्स से। कहां से चलता है? ब्रुसेल्स से। चलिए फ्रेंड्स अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनिएगा। किस राज्य सरकार ने राज्य सरकार के कर्मचारियों के लिए एक चिकित्सा बीमा योजना जिसका नाम है मेडिसेप शुरू की है? तो दोस्तों जो मेडिसेप नाम की जो चिकित्सा बीमा योजना है इसको अभी हाल ही में केरल गवर्नमेंट ने शुरू किया है। तो केवल केरल गवर्नमेंट ने अपने राज्य के कर्मचारियों के लिए और जो पेंशन भोगी हैं उनके लिए और उनके पात्र परिवारों के सदस्यों के लिए मेडिसेप नामक एक चिकित्सा बीमा योजना शुरू की है। दोस्तों इसमें होगा क्या कि जो भी केरल सरकार का कर्मचारी होगा या उसका पेंशन भोगी हो गया होगा या उनके पात्र परिवार होंगे तो उनको एक साल में 3 लाख तक का चिकित्सीय कैशलेस चिकित्सा सहायता दी जाएगी। ठीक है, इतना आप समझ लीजिएगा, यानी तीन लाख तक की उनकी दवाई करवाई जा सकती है आसान भाषा में अगर हम बात करें। इसके लिए जो केरल सरकार है उसने बीमा कंपनी ओरिएंटल इंश्योरेंस कंपनी के साथ समझौता किया है और वही इसको क्रियान्वित कर रही है, यानी इसको चला कौन रहा है, ओरिएंटल इंश्योरेंस कंपनी। ठीक है, केरल की बात आई है तो केरल से जुड़ी हुई कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट तो डिस्कस करने ही होंगे। तो केरल के चीफ मिनिस्टर कौन है दोस्तों, आप देख सकते हैं ये हैं पिनाराई विजयन। तो केरल के चीफ मिनिस्टर याद रखिएगा कौन है, पिनाराई विजयन। चलिए कुछ और बातें केरल से जुड़ी हुई डिस्कस कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, केरल की आप लोकेशन देख सकते हैं, दक्षिण भारत में स्थित है केरल। केरल के पड़ोसी राज्य कौन कौन से हैं, तो केरल के पड़ोसी राज्यों में कर्नाटक है और कौन सा राज्य है, तमिलनाडु है। ठीक है, और इसके पश्चिम में कौन सा सागर है दोस्तों, तो याद रखिएगा अरेबियन सी यानी अरब सागर है। ठीक है, और केरल की राजधानी क्या है, तो केरल की राजधानी है तिरुअनंतपुरम। क्या है, तिरुअनंतपुरम। और एक नवंबर 1956, कब दोस्तों, एक नवंबर 1956 को इसकी स्थापना की गई थी। और इसमें वर्तमान में कितने जिले हैं, तो चौदह जिले हैं। पिनाराई विजयन यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं। आरिफ मोहम्मद खान जो हैं यहाँ के वर्तमान में कौन है, गवर्नर हैं। अब यहाँ पर हम विधानसभा सीटों की बात करते हैं तो विधानसभा सीटें कई बार एग्जाम में पूछ ली जाती हैं, 141 है। और यहाँ पर राज्यसभा सीटें कितनी हैं, केवल नाइन है। और लोकसभा सीटें कितनी हैं, तो 20 लोकसभा सीटें हैं। तो दोस्तों ये है कुछ मोटी मोटी जानकारी केरल के बारे में, तो आप इसको नोट कर सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, ध्यान से सुनिएगा। नशीली दवाओं के दुरुपयोग और अवैध तस्करी के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय दिवस हर साल कब मनाया जाता है? तो दोस्तों हर साल 26 जून को नशीली दवाओं के दुरुपयोग और उसकी अवैध तस्करी के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। ठीक है, यानी कि लोग नशीली दवाओं का प्रयोग ना करें, मादक पदार्थों का सेवन ना करें, इससे अवेयर करने के लिए ही हर साल नशीली दवाओं के दुरुपयोग और अवैध तस्करी के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है। 2022 की थीम जरूर याद रखिएगा, क्योंकि जब भी आप कोई भी डे पढ़ें तो उसकी थीम जरूर याद रखें। तो थीम है addressing the challenges of medicine in the health and humanitarian crisis. तो आप इस थीम को जरूर नोट कर लीजिएगा। यह दिवस जो है तो पहली बार उन्नीस सौ नवासी में मनाया गया था। कब मनाया गया था? उन्नीस सौ नवासी में मनाया गया। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। अब हम बात करेंगे जून माह में अब तक मनाए गए कुछ प्रमुख दिवस, तो इनको आप ध्यान से सुनते जाइएगा। देखिए दोस्तों, फर्स्ट जून की बात करें तो फर्स्ट जून को वर्ल्ड मिल्क डे यानी विश्व दुग्ध दिवस मनाया गया। फिर इसके बाद तीन जून को विश्व साइकिल दिवस मनाया गया और सात जून को विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस मनाया गया।
8 जून को कौन सा दिवस मनाया गया? विश्व महासागर दिवस। 8 जून को ही विश्व ब्रेन ट्यूमर दिवस मनाया गया। इसके अलावा दोस्तों 12 जून को वेरी वेरी इंपॉर्टेंट डे है, याद रखिएगा, 12 जून को मनाया गया विश्व बाल श्रम निषेध दिवस। 14 जून को कौन सा दिवस मनाया गया? तो 14 जून को मनाया गया वर्ल्ड ब्लड डोनर डे मनाया गया। और इसके अलावा 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस और विश्व संगीत दिवस मनाया है। तो ये थे दोस्तों अब तक के मनाए गए कुछ इंपॉर्टेंट डे। एक डे और याद रखिए, 23 जून को जो मनाया गया वो मनाया गया अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस। ठीक है, तो इनको आप नोट कर लें। अगला प्रश्न है, मध्य प्रदेश ने किसको हराकर पहली बार रणजी ट्रॉफी जीती है? तो दोस्तों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा, ये भी स्पोर्ट्स से रिलेटेड हो और पहली बार है। तो जब भी पहली बार कोई बात आए स्पोर्ट्स की हो या किसी भी स्तर का कोई भी क्वेश्चन हो तो उसको आप जरूर नोट करिएगा। तो मध्य प्रदेश में किसको हराकर पहली बार रणजी ट्रॉफी जीती है? तो मध्य प्रदेश ने किसको हराकर पहली बार रणजी ट्रॉफी जीती है? तो ये जीती है मुंबई को। ठीक है दोस्तों, तो मध्य प्रदेश ने मुंबई को हराकर के पहली बार रणजी ट्रॉफी जीती है। अब सवाल उठता है कि ये रणजी ट्रॉफी जो है ये किस खेल से संबंधित है? तो दोस्तों ये क्रिकेट से संबंधित है। किससे संबंधित है? क्रिकेट से संबंधित है। ठीक है, जैसे ईरानी ट्रॉफी भी क्रिकेट से ही रिलेटेड है, रणजी ट्रॉफी, दिलीप ट्रॉफी, ये जो है ये किससे रिलेटेड है दोस्तों? क्रिकेट से रिलेटेड है। तो इन सभी को आप नोट करते जाइएगा। ठीक है, तो मध्य प्रदेश ने बेंगलुरु के एम चिन्नास्वामी स्टेडियम में रणजी ट्रॉफी के फाइनल में मुंबई को छह विकेट से हरा करके पहला रणजी खिताब अपने नाम किया है। यानी पहली बार मध्य प्रदेश ने रणजी ट्रॉफी जीती है। अब आपके सामने एक क्वेश्चन और बन गया कि मध्य प्रदेश ने जो फाइनल मुकाबला है ये किस स्टेडियम पर खेला था, यानी ये क्वेश्चन आपसे बन जाएगा कि जो रणजी ट्रॉफी का फाइनल है 2021-22 का, तो ये कहाँ पर हुआ है? तो ये हुआ है बेंगलुरु के एम चिन्नास्वामी स्टेडियम में। ठीक है, और जो मुंबई के सरफराज खान थे उनको रणजी ट्रॉफी 2022 में उनके नौ सौ बयासी रन के लिए उन्हें मैन ऑफ द टूर्नामेंट चुना गया। रणजी ट्रॉफी की अगर हम बात करें दोस्तों तो इसको कौन कंट्रोल करता है? बीसीसीआई कंट्रोल करता है। ठीक है, तो बीसीसीआई के द्वारा हर साल रणजी ट्रॉफी का आयोजन किया जाता है, जिसमें देश की राज्य और केंद्रीय क्रिकेट संघ जो हैं हिस्सा लेते हैं। ठीक है दोस्तों, यह जो टूर्नामेंट है या यह जो चैंपियनशिप है, यह भारत का प्रतिनिधित्व करने वाले पहले क्रिकेटर रणजीत सिंह के नाम पर रखा गया है, इसलिए इसे रणजी ट्रॉफी के नाम से जाना जाता है। यह पहली बार 1934-35 में खेला गया था, जिसमें 15 टीमों ने हिस्सा लिया था, लेकिन अब 32 टीमें इसमें हिस्सा लेती हैं। ठीक है, सबसे अधिक बार किस टीम ने ये खिताब जीता है? तो मुंबई ने जीता है। कितने बार दोस्तों मुंबई ने इस खिताब को जीता है? तो 41 बार, यानी रणजी ट्रॉफी जो है मुंबई ने 41 बार जीती है। तो ये सभी पॉइंट जो है वो नोट कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है, इंडिया इंटरनेशनल सेंटर का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो दोस्तों श्याम सरन जो हैं वो इंडिया इंटरनेशनल सेंटर के अध्यक्ष नियुक्त किए गए हैं। दोस्तों वह राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद यानी श्याम सरन जो हैं वो राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद के तहत राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार बोर्ड के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। उन्होंने दो पुस्तकें लिखी हैं। पहली पुस्तक का नाम है how India sees the world और दूसरी पुस्तक है how China sees India and the world. तो दो पुस्तकें इनके द्वारा लिखी गई हैं। इन्हें पद्म भूषण सम्मान से भी सम्मानित किया गया है और भारत जापान के संबंधों को मजबूत करने के लिए जो जापान के राजा थे यानी सम्राट थे, तो उन्होंने spring order gold and silver star से उन्हें सम्मानित किया है। दोस्तों जो इंडिया इंटरनेशनल सेंटर है यह एक गैर सरकारी संस्थान है जो कि नई दिल्ली में स्थित है और यह भारत के जो प्रमुख सांस्कृतिक संस्थान है उनमें से एक माना जाता है। अगला प्रश्न है, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, ध्यान से सुनिएगा। कैंपेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार हाल ही में किसको प्रदान किया गया है? तो जो कैंपेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार है ये हाल ही में एस एम कृष्णा, नारायण मूर्ति और प्रकाश पादुकोण को दिया गया है। किसको किसको दोस्तों? तीन लोगों को दिया गया है, एस एम कृष्णा, नारायण मूर्ति और प्रकाश पादुकोण को। तो इन्फोसिस के संस्थापक हैं एन नारायण मूर्ति, तो उन्हें दिया गया है। कर्नाटक के पूर्व चीफ मिनिस्टर हैं एस एम कृष्णा, तो उन्हें दिया गया है। और बैडमिंटन के पूर्व खिलाड़ी हैं कौन? प्रकाश पादुकोण। तो इन तीन लोगों को दोस्तों कैंपेगौड़ा अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार दिया गया है। और यह पुरस्कार जो है वो कर्नाटक के चीफ मिनिस्टर बसवराज बोम्मई के द्वारा 27 जून को कैंपेगौड़ा की 513वीं जयंती के अवसर पर दिया गया है। दोस्तों इस पुरस्कार के तहत 5 लाख रुपए का नगद पुरस्कार दिया गया है। कैंपेगौड़ा जो था वो विजयनगर साम्राज्य के अधीन एक सरकार सरदार था जिसने 1537 में बेंगलुरु शहर में बेंगलुरु शहर को किलाबंद किया था। तो ये सभी पॉइंट जो है वो आप नोट करते जाइएगा। ठीक है दोस्तों, अगला प्रश्न देखते हैं, इंपॉर्टेंट है। गरुड़ एरोस्पेस किस देश में ड्रोन फैक्ट्री स्थापित करेगा? तो दोस्तों भारत की एक ड्रोन बनाने की कंपनी है जिसका नाम है गरुड़ एरोस्पेस, जिसके हाल ही में ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किए गए थे कौन दोस्तों? एम एस धोनी। कौन नियुक्त किए गए थे? M S Dhoni. तो जो गरुड़ एरोस्पेस है उसने हाल ही में मलेशिया में ड्रोन फैक्ट्री खोलने का ऐलान किया है। तो मलेशिया की कंपनी है जिसका नाम है हिलसे ग्लोबल। क्या नाम है दोस्तों? हिलसे ग्लोबल। तो जो गरुड़ एरोस्पेस है उसने और हिलसे ग्लोबल ने हाल ही में एक समझौता किया है और इसके तहत जो है जो गरुड़ एरोस्पेस है वो मलेशिया में अपनी एक ड्रोन फैक्ट्री खोलने जा रहा है, ठीक है। और जो ये फैक्ट्री बनेगी इसका नाम होगा हिलसे गरुड़ एरोस्पेस प्लांट, ठीक है, जो कि 2.42 हेक्टेयर में फैला हुआ है और इसकी स्थापना में लगभग 115 करोड़ रुपए निवेश किए जाएंगे। इसका उद्देश्य है पूरे क्षेत्र में स्थित सरकारी और निजी दोनों क्षेत्रों में ड्रोन की अत्याधुनिक यानी मॉडर्न टेक्निक पहुंचाना। फिर है दोस्तों गरुड़ एरोस्पेस के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी। तो दोस्तों यह चेन्नई में स्थित है और यह ड्रोन बनाने की एक प्रमुख कंपनी है और यह 30 प्रकार के ड्रोन का डिजाइन और निर्माण करता है। तो ये बेसिक सी जानकारी है दोस्तों, आप इनको नोट करते जाइएगा। ये थे आज के मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चन। अब आपसे कुछ क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं तो उनके आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। फर्स्ट क्वेश्चन है, यूरोपीय यूनियन में कितने सदस्य देश हैं? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अभी हाँ बताया था जब इसको डिस्कस किया था। केरल के मुख्यमंत्री कौन है? दूसरा क्वेश्चन है। तीसरा क्वेश्चन है, रणजी ट्रॉफी किस खेल से रिलेटेड है? तो इन तीनों प्रश्नों के आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है, हमें इंतजार रहेगा आपके आंसर का। अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया है तो आप इसे लाइक करें, इसके अलावा आप इसे शेयर भी कर दें सभी दोस्तों को सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। जय हिंद, वंदे मातरम।